अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज मैं बहुत ही अच्छी recipe आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। और जैसे बहुत अच्छी सब्ज़ी आई हुई है आजकल, सारी मिक्स वेजिटेबल हम ले लेंगे, जो भी आपकी अपनी पसंद हो। तो आज हम बना रहे हैं pav bhaji. बहुत से लोग हैं जो नहीं खाते हैं सब्ज़ी, तो इस तरह बना के खिलाइएगा। देखिए हल्दी थी, नमक था, पेपरिका पाउडर था और लाल मिर्ची थी। अच्छा, ये pav bhaji का मसाला देख लें, इसमें गरम मसाला था, सौंफ थी और ज़ीरा और गोल वाली मिर्चें। ये सारा मसाला बना के मैंने पाउडर बना लिया। जो गरम मसाला होता है उसमें थोड़े से सौंफ भी ऐड कर दीजिएगा। ब्लू बैंड में बनाएंगे हम इसको और इस तरीके से बच्चे खा भी लेंगे, वरना सब्ज़ी मुंह में आती है तो बच्चे अमूमन नहीं खाते हैं। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, थोड़े से पानी में सॉल्ट ऐड करेंगे और सारी वेजिटेबल डाल देंगे। आलू थी, गोभी थी, मटर, शिमला मिर्च और गाजर, और इसको हम बॉयल कर लेंगे। जब ये बॉयल हो जाएगी तो अच्छी तरीके से इसको हम मैश कर देंगे, बिल्कुल अच्छी तरीके से, ताकि बिल्कुल मिक्स हो जाए सारी आपस में। मिक्स होने के बाद हम एक तवा लेंगे, रोटी वाला तवा ले लीजिएगा, कोई भी पुराना सा। अच्छा, तवे पे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, फ्राई पैन में बनाएं तो इतना अच्छा फ्लेवर नहीं आता। ब्लू बैंड डाल देंगे। अच्छा, इसमें ब्लू बैंड कोई भी आप मक्खन ले लें, लेकिन वो अच्छी क्वांटिटी में पड़ता है। और एक चॉप करके प्याज ले लेंगे। <clears throat> चॉप प्याज डाली थी और इतनी मज़े की बनी थी, उसी वक्त बनाएं गर्मा गर्म और सर्व करें। अभी सारी वेजिटेबल सीज़न में आई हुई है तो ये अच्छी लगेगी और थोड़ी सी डिफरेंट recipe भी हो जाएगी। अच्छा, प्याज को अच्छी तरीके से हम ब्राउन कर लेंगे। अच्छा, इसके लिए जो थे वो मैंने बन लिए थे, ये देखें बेकरी पे मिल जाते हैं छोटे वाले। ये असल में इंडियन recipe है pav bhaji की, तो वो लोग इसी तरीके के बन इसके साथ सर्व करते हैं, तो मैंने भी मंगवा लिए थे। ये देखें, प्याज हल्की सी ब्राउन हो गई, जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से भूनेंगे। बटर में बनी थी तो बहुत अच्छी इसकी खुशबू आ रही थी। अच्छी तरीके से हम इसको मिक्स कर देंगे और फिर हम इसमें जितने भी स्पाइसेस थे वो सारे ऐड कर देंगे। इसमें <clears throat> जितना भी जिंजर गार्लिक पेस्ट सब डाल देंगे। अच्छा, जो रेड कलर है पेपरिका पाउडर है, पेपरिका पाउडर डाला है मैंने कलर के लिए। लाल मिर्चें, नमक है, लाल मिर्चें पेपरिका पाउडर है, सॉरी लाल मिर्चें नहीं है, ठीक है, क्योंकि गरम मसाला डाला है तो उसी में मिर्चें काफ़ी होती हैं। अगर आपको डालनी है तो डाल दें, कोई इशू नहीं है। ये मसाला बहुत मज़े का बनाता है, इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है। थोड़ा सा पानी का छींटा दे दीजिएगा ताकि तवे पे चिपके नहीं। अच्छा, जो मैंने मिक्स सब्ज़ी ली थी उसमें मैंने टमाटर भी डाल के बॉईल कर दिए थे, बाद में मैंने ऐड कर दिए थे, वो पूरे उसमें मिक्स हो गए थे। अलग से हम प्यूरी बना के डालते हैं तो उसमें पानी ड्राई होने में टाइम लगता है। अच्छा, इस तरीके से इसको अच्छी तरीके से भूनेंगे और उसके बाद हम थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे।
बटर ऐड करने के बाद जितनी आपको इसमें सब्ज़ी ऐड करनी है, जो हमने मिक्स करके सारी मैश करके रखी थी, वो हम ऐड कर लेंगे। आपको जितना खाना है उसी वक्त बनाएँगे, <clears throat> उसी वक्त मज़े का लगता है। अब ये जितनी भी बॉईल की थी मैंने वेजिटेबल्स सब ऐड कर दिए हैं और इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप यकीन करें बहुत अच्छी खुशबू पूरे घर में आ गई थी इस तरीके से बनाया था, क्योंकि मेरे घर में ये लोग वेजिटेबल नहीं खाते, mix vegetable मुझे अच्छी लगती है, तो फिर मैं इस तरीके से बना के दे देती हूँ तो फिर सब बहुत अच्छी तरीके से खा लेते हैं, इंजॉय कर लेते हैं। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, इसका जो pav bhaji मसाला था वो, वो यही सारी recipe है, पूरा होल गरम मसाला डलता है, थोड़ी सी एक्स्ट्रा बस उसमें होता है कि सौंफ ऐड होती है, सौंफ डालिएगा और धनिया था और ज़ीरा और गोल वाली मिर्चें। ये देखिए ये सारा मसाला है ना pav bhaji का, नहीं अच्छी इसकी खुशबू आ गई थी क्योंकि मैंने फ्रेश उसी वक्त पीसा था। ये देखिए डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ऊपर आप हरा धनिया हरी मिर्चें भी डाल दीजिएगा और ये उसी वक्त सर्व करिएगा। अच्छा, ये आप लोग चाहें तो बन में भी, आ, इंडिया में तो बन में फिल होता है ये, उनका तो आ, स्ट्रीट फूड है ये। जैसे यहाँ पे बर्गर इस तरह के दही बड़े छोले मिलते हैं, वहाँ पे ये pav bhaji बहुत आम है, बहुत शौक़ से लोग खाते हैं। ज़्यादातर वेजिटेरियन होते हैं तो वो इसी को ही लाइक करते हैं। अच्छा, आप लोग बन में भी इसको फिल कर सकते हैं, बट ऐसे भी सर्व कर सकते हैं इसको ना <clears throat> अच्छी तरीके से करके। अच्छा, ये जो तवा है इसी पे आप बन सेक लीजिएगा, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है बन में मसाले का ना। अच्छा, मैंने डिश आउट कर दिया था, तवा पे देखिए थोड़ा सा मसाला रखा हुआ था, छोड़ दिया था। अच्छा, अब जो है इसमें हम बटर ऐड करेंगे, छोटे छोटे बन है, वन बाइट बन के लाते हैं, ये हम ऐड करेंगे इसके अंदर। अच्छी तरीके से सेक लेंगे, इतने अच्छे बनते हैं, उसके साथ इतना अच्छा लग रहा था गरम गरम उसी वक्त मैंने सर्व किया था। ये देखें इसको अच्छी तरीके से गरम कर लें। थोड़ी सी चीज़ों में चेंजिंग करें, थोड़े से खाने में चेंजिंग करें तो टेस्ट अच्छा हो जाता है। जो नहीं लाइक करते उन्हें भी पसंद आता है फिर खाना। जैसे बहुत से बच्चे आजकल बिल्कुल वेजिटेबल नहीं खाते हैं, इस तरीके से बना के दे देंगे तो बच्चे खा लेंगे। ये देखें, ये जो आपको जला जला लग रहा है ना, तवे पे मसाला था सारा वो लग गया था और ये बन इधर उधर सारे गिर रहे थे, इसके लिए सॉरी। और साफ़ था सब कुछ, मेरा जो चूल्हा है किचन, तो इसलिए मैंने उठा के वापस रख दिया था। अच्छी बात है, रिस्क फेंकेंगे तो है नहीं। अच्छा, ये देखें ये सब अच्छी तरीके से गर्म हो गए। अब हम इसको सर्व कर देंगे। बीच में pav bhaji रखेंगे, साइडों में बन, और ये देखिए मैंने कुछ स्टफिंग भी कर दी है इसके अंदर, फिलअप भी कर दिया है। ऐसे भी वन बाइट ले सकते हैं और बाकी हम लोग इस तरह मिक्स करके खाएंगे तो बहुत ही मज़े का बना था। ऊपर से थोड़ा सा मैंने गरम मसाला ऐड कर दिया था, मैंने टेस्ट की थी, बहुत मज़े का था और मक्खन का जो फ्लेवर था वो बहुत ही अच्छा आ रहा था।
और इस तरीके से भी आप बच्चों को दे सकते हैं इसके अंदर फिल करके। और तो recipe अच्छी लगी हो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी और ये ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत अच्छी recipe है, मैंने आप लोगों के लिए स्पेशली मैंने शेयर की है कि सब लोग ये बनाएं, उस तरीके से वेजिटेबल एंजॉय करें, तो बहुत ही मज़ा आएगा आप लोगों को। चलें मुझे इजाज़त दीजिए। ओके, thank you, अल्लाह हाफ़िज़।